नवस्कार दोस्तों आपका स्वागत है शामिन शाला चैनल में आज हम लेकर आए हैं आपके डाउट्स और सलूशन जो आपने हमसे कमेंट शक्षिन ने पूछे थे आपने हमसे बहुत सारे सवाल पूछे थे तो यहाँ पर हमने कुछ कॉमन साल लिये हैं दोस्तों अगर इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कहीं भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट शक्षिन में ज़रूर बताएगा उसके उपर हम नेक्स वीडियो के अंदर बात कर लेंगे दोस्तों बात करनें आपके सबसे पहले डाउट की जो की पूछा गया है कि सर के आईटियो पास आउट गर्ल्स डियाडियो में जा सकती हैं या फिर बॉइस ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि डियाडियो के इंदर जो वेकेंसिज आती है आईटिय लेवल के उपर वो आती है टेक्निशन एक ग्रेड की और यहाँ पर इलिजिबिल्टी कर्टिरे के बात करूँ तो यहाँ पर वाइज और गल्स दोनों इलिजिबल होते हैं ठीक अब हम बात करते हैं नेक्स्ट डाउट के उपर जो कि पुछा गया है मैंने आईटिय वेल्डर ट्रेड से किया है क्या मुझे ताटा में क्लरिकल जॉब मिल जाएगा तो जहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ताटा कंपनी के इंदर आईटिय पास आउट के पहली आध है टेक्नीशन की और दुसरी आत है अप्रेंटिशिब की दोनों पोश्ट में आपका टेकनिकल वर्क होता है और आपका जो कॉलिफिकेशन है वो भी टेकनिकल होना चाहिए ठेक है क्लरिकल के लिए आईटिय आई क्वालिफिकेशन नहीं रखाजाता है ठेक है क आपका जो doubt है वो clear हो गया होगा अब दोस्तों बात करता आपके next doubt के उपर जो की पूछा है आपने sir मैंने टर्णाट्रेट से आइटियाई पास कर ली है मैं private आइटियाई में पढ़ाना चाहती हूँ कौन सा course करना होगा आइटियाई कॉले में पढ़ाने के लिए आपके पास CITS का certificate होना जरूरी है और CITS जो होता है ये one year का course होता है और इस course को करने के लिए आपको सबसे पहले एक All India Trade Test से गुजरना पढ़ता है उस test को आपको पास करना होगा उसके बाद आपका one year का course होता है और उसके बाद ही आप किसी भी ITI private college के अंदर पढ़ा सकते हैं ठीक है अब दोस्तों बात करते हैं आपके next doubt के उपर जो की पुछा गया कि sir मेरा 12 में 65% है क्या मुझे ITI में admission मिल जाएगा देखिए ITI में admission लेने के रिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास 12 होना चाहिए ठीक है क्योंकि ITI के अंदर कुछ ऐसे trade है जिनका minimum qualification जो है आपका 8 रखा गया है और कुछ का 10 रखा गया है 8 के basis पर आप admission लेते हैं तो वहाँ पर आपको कुछ trade देखनों को मिलेंगे जैसे कि welder हो गया ठीक है और carpenter हो गया इस type की जो trades है इसके अंदर admission लेने के लिए आपके पास minimum qualification 8 रखा जाता है ठीक है अगर मैं बात करूँ कि और कुछ ऐसे trade है जहाँ पर minimum qualification जो है 10 रखा जाता है जैसे कि हो गया आपका electrician, feeder, machinist यह ऐसे trade है ज यहाँ पर आपका minimum qualification 10 रखा जाता है ठीक है अब बात करते हैं आपके next doubt के उपर जो की पुछा गया कि sir मैं GE का form भरना चाहती हूं मगर मैंने idea electrician से करी है तो अब क्या करूँ तो यहाँ पर मैं आपको clear करना चाहूंगा GE post में apply करने के लिए आपको diploma करना compulsory है और ITI करने के बाद आप अपनी trades related diploma में little entry ले सकती है जो कि 2 साल का ही सिर्फ होता है ठीक है और उसके बाद ही आप किसी भी GE post के लिए apply कर सकते हो क्योंकि GE post के लिए minimum qualification जो है all over India वहाँ पर diploma रखा जाता है ठीक है और यहाँ पर मैं आ ITI के लिए बता दूं तो ITI level के जो vacancies निकलती है वो लगभग technician post के लिए ही निकलती है दोस्तों उमीद करते हैं कि आपको आपके सवालों का जवाब मिल गया है अगर आपके मन में course या career से जोड़े और भी कोई सवाल है तो आप हमें comment section में जरूर बता सकते और उनका solution पा सकते दोस्तों अगर आपने शमिशनला यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजी और वीडियो को लाइक करना मत बुलिएगा